तो इस तरह से ये हमारा assembly हो गया कंप्लीट। I hope ये सारा पूरा assembly प्रोसेस समझ में आया होगा आपको। और इस सेशन में हम tool head of shaping machine का assembly देखेंगे। आप देख सकते हैं किस तरह से ये असेंबल किया गया है और कौन-कौन से कंपोनेंट को कहां-कहां पर बिठाया गया है। ठीक है, टोटल नंबर of कंपोनेंट्स हमारे पास 19 हैं और ये मैंने पिछले सेशंस में कंप्लीट कर लिया है। ठीक है, सारे पार्ट्स। स्टार्ट करने से पहले अगर आपने DigitalCADD Solutions को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। और अगर आप कंप्लीट कोर्स करना चाहते हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में जाकर लिंक चेक कर लें, वेबसाइट में आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। हमारा इंस्टीट्यूट एमएसएमई रजिस्टर्ड है। मैंने पिछले 10 सालों में हजारों स्टूडेंट्स और प्रोफेशनल्स को ट्रेनिंग दिया है, कई सेमिनार्स और ट्रेनिंग सेशंस लिए हैं। इसलिए जो भी कोर्स आपको मिलेगा वो कम्प्लीटली इंडस्ट्रियल ओरिएंटेड होगा, यानी कंपनी में जो एग्जैक्टली लगता है वो सारी चीजें आपको मिलेंगी। कोर्स कंप्लीट होने पर आपको सर्टिफिकेट्स भी मिलेगा, ऑटोकैड का हो, कैटिया का हो, सॉलिड वर्क का हो, एनएक्स का हो, जो दुनिया भर में कहीं पर भी चलेगा। तो जल्दी कीजिए, अभी इनरोल कीजिए और ह्यूज डिस्काउंट पाइए। चलिए फिर जल्दी से शुरू करते हैं। सबसे पहले आप एक नया फाइल लीजिए, assembly में जाइए और यहाँ ओके कीजिए। एक एक करके लेना है, है ना। ये हमारा बॉटम अप assembly है क्योंकि हमने सारे कंपोनेंट्स को बना के रख लिया है पहले, तो इसको हम बॉटम अप assembly बोलेंगे। ठीक है, चलिए यहाँ से मैं एक इंसर्ट कंपोनेंट में जाता हूँ और फिर से वही फाइल को खोलूँगा, सॉरी फोल्डर को, जहाँ पर हमने पार्ट्स बना के रखे हुए हैं। ये रहा। और सबसे पहले मैं इस वर्टिकल स्लाइड को ओपन करता हूँ। यहाँ पर ये वर्टिकल स्लाइड हमारा आ चुका है एंड इस तरह से हम इसको फ्लिप कर सकते हैं यहाँ से। ठीक है, और इधर से मैं ऐसे भी ले सकता हूँ and here we can see. अब ज़रा सा मैं इसको फ्लिप करता हूँ, ये सही नहीं रहा, जेड में घुमाता हूँ इसको, ये भी सही नहीं जा रहा, वाई में देखता हूँ, ये सही जा रहा है, बट ये ऊपर वाला नीचे की तरफ चाहिए, तो मैं इस टाइम पे, अच्छा ठीक है कोई बात नहीं, मैं कर लेता हूँ कैसे भी, क्लिक कर दूंगा और जैसे आपने क्लिक किया ये हमारा फिक्स होता है। ठीक है, अभी हम इसको ज़रा राइट क्लिक करके फ्लोट करेंगे और ये हमारा फिक्स हो चुका है। मैं ज़रा इसको रोटेट कर लेता हूँ, रोटेट कंपोनेंट मैंने इसको कर लिया ऐसा, then okay to it. अब जाके हम इसको प्रॉपरली असेंबल करेंगे। ये लेता हूँ मेट, मेट में जाने के बाद आप क्या कर लो, इसको ओपन कर लो। ये लेता हूँ फ्रंट और यहाँ से आप ऐसा कुछ ले लो, ओके ठीक है। अभी मैं लेता हूँ टॉप और इधर जाने के बाद आप ये टॉप नहीं चाहिए, ये फ्रंट के साथ टच कर देता हूँ, ठीक है। फिर लेता हूँ राइट और यहाँ पर जाके राइट के साथ आपने टच कर दिया, okay okay and close it, ठीक है। अब आप इसको ज़रा सा कॉलेज कॉलेप्स कर लीजिए, ठीक है। Okay, now this part is fixed now, ये हमारा हिलने वाला नहीं है। अब बढ़ते हैं आगे, ज़रा गौर से देखिएगा, अगर आपको यहाँ से समझ में नहीं आ रहा है तो आप इसके सेक्शन को देख सकते हो जो कि नीचे दिया गया है, और यहाँ से आपको पूरी तरह से क्लियर हो जाएगा कि कौन सा कंपोनेंट कहाँ पर बैठा हुआ है। सो ठीक है, तो चलिए मैं इसी को ही रखता हूँ। उसके बाद मैं क्या करता हूँ, इंसर्ट कंपोनेंट। अब यहाँ पर हम लोगों को क्या करना है, ये स्क्रू रड ले लेना है। आप यहाँ पे क्लिक कीजिए और मैं मेट में जाता हूँ। मेट में जाने के बाद आप इसको सेलेक्ट कीजिए और बाद में इसको सेलेक्ट कीजिए, यस ओके, ठीक है। उसके बाद आप देखो जरा गौर से, ये फेस इसके साथ टच है पूरी तरह से, ठीक है। तो हम लोगों को क्या करना है, इस फेस को सेलेक्ट करना है और इस फेस को सेलेक्ट करना है and then okay to it. ये हमारा दूसरा पार्ट अपने इस जगह पर बैठ चुका है, ठीक है। अब आप इसको ओके कर सकते हो। ओके, अब देखिए तीसरा पार्ट, आप इसके ऊपर छठे नंबर का पार्ट यानी बुश को बिठा सकते हो, ठीक है। बुश को लेंगे हम लोग, यहाँ से मैं जाता हूँ insert component and here we have the bush. कहाँ गया बुश, ये रहा हमारा स्पेशल बुश, ये आ गया। मेट में जाता हूँ, सेलेक्ट किया, सेलेक्ट किया, ओके। ज़रा सा मैं इसको ऊपर लेता हूँ और इस फेस को पकड़ूंगा, फिर आप इस फेस को पकड़ लीजिए and then okay to it. ये हमारा आ चुका है, ठीक है। यहाँ पर थोड़ा गैप भी है, सो डोंट वरी। ये हो गया। अभी मैं इसके ऊपर ये, ये देख लीजिए, हमारा इसके ऊपर हैंडल है, है ना। लेकिन मैं चाहता हूँ हैंडल से पहले राउंड की इंसर्ट करूँ। ये हमारा राउंड की है इस जगह पर, यहाँ पर इसको बैठ, बैठना है, तो मैं इसको बाजू में ले लेता हूँ ज़रा, ठीक है। अब मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और यहाँ से मेट लिया, इसको सेलेक्ट करता हूँ, ये सही जगह पर आ गया। और फिर बाद में मैं इसको सेलेक्ट करूँगा और इस फेस के साथ इसको टच कर दूंगा, ठीक है। अब उसके बाद मैं यहाँ पर हैंडल लेने वाला हूँ, ठीक है। अब यहाँ पे जाइए and this is the handle, आप यहाँ पर हैंडल ले सकते हैं, क्लिक कीजिए, ठीक है। अगली चीज़ क्या है, आप यहाँ से मेट, मेट में जाने के बाद आप इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर इसको सेलेक्ट कीजिए, ये सही जगह पर आ चुका। उसके बाद आप इसको सेलेक्ट करो ऑन देन इसको सेलेक्ट करो, ये हो गया हमारा। और नेक्स्ट थिंग आप देखो यहाँ पर ये इसके साथ बिल्कुल भी टच किया गया है, ठीक है, बुश के साथ। तो हमको इस फेस को सेलेक्ट करना है एंड देन इसके साथ, सॉरी इसके साथ यहाँ पर टच कर देना है।
और ये हमारा ओके हो चुका, ठीक है। ये देख लीजिए बिल्कुल भी परफेक्ट आ गया, ऊपर नीचे होगा। और मुझे लगता है कि ये सही है पूरी तरह से, ठीक है ना। ये इसके साथ टच किया गया है, आप देख सकते हैं थोड़ा सा गैप भी है यहाँ पर, इसके बीच में थोड़ा सा गैप है, है ना, यहाँ तो नहीं दिख रहा, ठीक है, कोई बात नहीं। अब यहाँ जो है हम लोगों को नट लगा देना है, ठीक है। आप चाहें तो स्क्रू मेटिंग का इस्तेमाल कर सकते हो, लेकिन फ़िलहाल हमें उसकी कोई ज़रूरत नहीं महसूस हो रही। और ये हमारा नम-, नौ नंबर का पार्ट है नट, और आप चाहो तो इसमें स्क्रू मेटिंग कर सकते हो, आपकी मर्जी है, ठीक है। तो अगर करना ही है तो आप क्या कीजिए, सबसे पहले तो यहाँ पर जाइए और इसको आप ऑन कीजिए। अभी मैं मेट में जाता हूँ और मैकेनिकल मेट में जाता हूँ और ये रहेगा स्क्रू मेट, और select this axis and this axis. And जैसा कि आप देख पा रहे हो डायरेक्शन हमारा बिल्कुल भी सही है, ठीक है। ओके कर देता हूँ और ज़रा सा मैं ये देख लो मेरा हिल रहा है टोटल, है ना, तो इसको भी हमें ध्यान में रखना पड़ेगा ज़रा सा, नहीं तो आगे ये देखो इसके साथ ही ये हमारा ये भी हिल रहा है, ठीक है। तो इस तरह की अभी चीज़ें हम लोगों को कंट्रोल में लेनी है। आप चाहो तो इनको अभी यहाँ से यहाँ तक फिक्स कर सकते हो, ये देख लीजिए, ओके बराबर, and then okay to it. अगर आप इसको प्रॉपरली निकालना चाहेंगे, ये देखो कैसा वो भी घूम रहा है, ये भी घूम रहा है, ठीक है, इसका काम ही घूमने का है। ओके नाउ सी, अब इसके ऊपर हमें हैंडल लगाना है and this is the handle. ये हमारा हैंडल बार था, अभी हम हैंडल लगाएंगे। और आप अगर चाहें तो इसमें भी स्क्रू कर सकते हैं मेटिंग, ठीक है। तो यहाँ से मैं मैकेनिकल में जाता हूँ, screw mating, and here we have the screw and axis ले लीजिए, ये भी सही डायरेक्शन में है, एंड then okay. और मैं इस, इसको ज़रा सा, ये थोड़ा सा नीचे की तरफ लेना था हम लोगों को, आ, मैं ज़रा इसको अभी क्या करता हूँ, डिलीट करता हूँ थोड़ा, एंड यस किया मैंने, और मैं ज़रा इसको ऊपर की तरफ लेता हूँ। एंड फर्स्ट ऑफ ऑल हमें क्या करना चाहिए, आपको ये फेस और ये फेस ले लेना है, ठीक है, और ठीक है कोइंसिडेंट है। And then we are going to, one second, हम यहाँ पर अभी स्क्रू मेटिंग लेने वाले हैं, ठीक है, and then this axis, okay सही डायरेक्शन में है, ले सकते हो, ठीक है। ये हो गया। अभी ये हमारा घूमेगा आराम से, दिख रहा है, ऐसे करके घूमने का काम है इसका, ठीक है, इस तरह से घूमेगा, स्पेस एंड आइसोमेट्रिक। इतना काम होने के बाद आप क्या कर सकते हो, एक्सिस को थोड़े टाइम के लिए ऑफ कर दो, नहीं तो रहने देते हैं, क्या फ़र्क पड़ता है। इसको मैं ज़रा सा कोलैप्स कर देता हूँ। नेक्स्ट स्टेप क्या है भाई, ये बैक प्लेट लेना है, ठीक है। तो बैक प्लेट हम कैसे लेंगे, आप ज़रा गौर से देखिए। इंसर्ट बैक प्लेट लेता हूँ, ये हमारा ज़रा फ्लिप कर देता हूँ, and here we have one second, yes, इस तरह से हमें चाहिए। सबसे पहले तो आपको अरेंज करना है क्या, एक्सिस टू एक्सिस, और देखेंगे हम लोग, मतलब मेट में गए, आप यहाँ से क्या कर लो, इसका एक्सिस ले लो, और फिर बाद में आप इसका भी एक्सिस ले ही सकते हो, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो एक्सिस टू एक्सिस मैंने कॉन्सेंट्रिक कर दिया है, ओके। नीचे की तरफ जाता हूँ, ये देख लीजिए हमारा ये हिल रहा है पूरी तरह से। अभी मैं ज़रा इस फेस को लिया और फिर इस फेस को लिया, ये देखिए पूरी तरह से टच हो रहा है हमारा। एंड then आप ज़रा यहाँ पर चले जाओ, ठीक है, थोड़ा सा और ऊपर नीचे कर सकते हैं हम लोग, थोड़ा और ऊपर कर लो, यस। अब उसके बाद आपको करना है मैकेनिकल मेट्स, और ये रहेगा स्क्रू मेट। अभी इसको मैं सेलेक्ट करता हूँ और फिर आप क्या कर लो, इस एक्सिस को, किधर गया हमारा वो एक्सिस, यस हमने दोनों ले लिया है, देख लीजिए हमारा direction, and then okay to it, okay to it, ठीक है। अभी ज़रा मैं इसको घुमाता हूँ, वन सेकेंड, इस पार्ट को मैं घुमाता हूँ। लगता है मैंने ये एक्सिस गलत ले लिया है, उस पार्ट को मैंने अच्छे से सेलेक्ट नहीं किया, डिलीट करता हूँ। इसको मैं ज़रा नीचे की तरफ लेता हूँ। Okay, now mate and go to mechanical mates and screw mate and select this axis. Okay, and now this axis, इसको हम कर देंगे फ्लिप। यहाँ पर एक्चुअली टू का आएगा पिच, आप ले सकते हैं टू का pitch, and then okay okay. अभी ये हमारा जो है ऊपर नीचे आएगा, देखिएगा अभी मैं इसको घुमाता हूं तो ये कैसे ऊपर नीचे होता है। सो ठीक है, तो ये हमारा धीरे धीरे ऊपर जा रहा है, देख सकते हो आप। ये देख लो, अगर मैं इधर से घुमाया तो धीरे धीरे ये नीचे की तरफ जाएगा, आप देख सकते हैं। ये देखो धीरे धीरे जो हमारा बैक प्लेट है वो नीचे की तरफ जा रहा है, आप देख सकते हो धीरे धीरे जा रहा है, क्योंकि मैंने टू का ही लिया हुआ है पिच, इसलिए। तो ये आप ऑब्जर्व कर सकते हो, ये फास्ट घुमाइएगा तो ये नीचे की तरफ जा रहा है, देख लो। तो इस तरह से है ना, ये धीरे धीरे देख लो कितना हमारा नीचे आ चुका है। जितना फास्ट घुमाइएगा उतना हमारा ये नीचे की तरफ जाएगा, ठीक है। ये देख लो कितना गैप हो गया इधर, ठीक है। तो इस तरह से आप स्क्रू मेटिंग कर सकते हो। और भी घुमाइएगा तो और भी नीचे आएगा। इधर से आप क्लॉकवाइज में घुमाते रहिए, ये नीचे की तरफ आता जाएगा। तो इस तरह से ये हमारा स्क्रू मेटिंग काम करता है। अब बढ़ते हैं जरा आगे, ठीक है। इंसर्ट कंपोनेंट में जाता हूं, फिर आपको इस स्वेल प्लेट के बारे में लेना है, इसको क्लिक कीजिए और यहाँ से मेट लेता हूँ। अभी हम क्या करेंगे, एक्सिस टू एक्सिस मैच कर सकते हो, नहीं तो ज़रूरत नहीं तो आप इसको और इसको भी मैच कर देंगे तो भी चलेगा, no problem. Okay, then select this face and this face, okay. और फिर बाद में ये देखो हमारा ये हिल रहा है, तो इसके लिए क्या रीजन है, आप इसको सेलेक्ट कर लो और इसको सेलेक्ट करो, ये हमारा कोइंसिडेंट हो जाएगा, ठीक है। And here you can see it is perfectly done. Okay okay, insert component. अभी हम लेते हैं ये ड्रैग प्लेट, और ड्रैग प्लेट से पहले हम लोगों को यहाँ पर एक और पार्ट डालना है जिसको स्वेवल स्क्रू पिन बोलते हैं। And here we have the swivel screw pin, और ये जो स्क्रू पिन है वो यहाँ पर घुसने वाला है, तो मैं पहले ही इसको आ, ले लेता हूँ थोड़ा घुमा के यहाँ से मैं ज़रा, ओके, एंड then हम इसको इधर की तरफ ले लेते हैं। अभी देखिए यहाँ से मैं स्क्रू पिन ले लेता हूँ और यहाँ से लिया मैंने mate, screw mate, select, and यहाँ से आप इसको ले लो। ये ज़रा फ्लिप कर देता हूँ और इसको टू एम एम का ले लेते हैं। ओके कीजिए, ओके कीजिए। अब ये घुमाते जाइएगा तो ऑटोमेटिक ये अंदर की तरफ जाएगा।
ये बाहर जा रहा है, लगता है मैंने उल्टा ले लिया। ठीक है, तो अपने हिसाब से आप अंदर कर सकते हो, ये आप देख सकते हैं। इस तरह से घुमाते जाइएगा, ऑटोमेटिक वो अंदर जाएगा। मैंने लगता है डायरेक्शन उल्टा ले लिया, तो खैर कोई बात नहीं है। अब यहाँ से मेट लीजिए और आप इस फेस को सेलेक्ट कीजिए, फिर इस फेस को सेलेक्ट कीजिए और ये ऑटोमेटिकली घूमता हुआ अंदर की तरफ चला जाएगा, देख सकते हो। ओके, ठीक है। नेक्स्ट स्टेप, इसको यहाँ पे डालना है। आप मेट लीजिए, select this face and this face. Okay, I think this is done. So okay, अब यहाँ से हम ज़रा ऊपर की तरफ ले लेते हैं और फिर से आप इसको सेलेक्ट कर लो और इसको सेलेक्ट करो, तो हमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। आप यहाँ से कॉन्सेंट्रिक कर सकते हो एंड then okay कर दीजिए। ये देख लीजिए, बिल्कुल भी दोनों एक्सिस प्रॉपर जगह पर बैठ चुका है। देखिए एकदम बिल्कुल परफेक्ट आया है, दिख रहा है ना, एकदम ये भी मैच हो रहा है पूरी तरह से और ये भी प्रॉपरली मैच हो गया। ठीक है, अब यहाँ ओके कर देते हैं। अच्छा, एक और चीज़ है, आप यहाँ पर क्या डालेंगे, पाइवट पिन है ना, चलिए तो वहाँ पर डाल देते हैं। This is our pivot pin, और मैं लेता हूँ इसको और इसको ले लिया। ओके, एंड लेटर क्या करेंगे हम, इसमें देखेंगे ज़रा, तो एक्सिस टू एक्सिस तो हमारा मैच हो गया है। ओके करता हूँ मैं। अभी मैं ज़रा इसको बाहर की तरफ खींचता हूँ, ये हमारा सही से नहीं हो रहा है। फिर आप क्या कर लो, इसको डिलीट कर दो। ये लगता है को इंसिडेंट हो गया, वी डोंट नीड दिट, है ना। तो हमें क्या करना है, कॉन्सेंट्रिक करना था एक्चुअली। तो मैं एक्सिस टू एक्सिस टच कर लेता हूँ, this axis and this axis. Okay, coincident. Okay, अब यहाँ से हमें एडवांस मेट में जाना है और विड्थ ले लेना है। अभी विड्थ मतलब इसको सेलेक्ट करेंगे, फिर आप इसको सेलेक्ट कीजिए, फिर आप वन सेकेंड, ये एक्सिस हमें नहीं चाहिए एक्चुअली, हमें फेस चाहिए, this face and this face. तो ये पूरी तरह से 50-50 डिवाइड होके बैठ जाएगा। ओके, ओके कर देते हैं, ओके कर दिया। नेक्स्ट क्या है हमारा, मैं इसको जरा सा कोलैप्स करता हूँ। यहाँ पर टूल होल्डर आएगा।
तो this is our tool holder, double click कीजिए, यहाँ पे रख देता हूँ मैं, थोड़ा रोटेशन, इधर से रोटेशन, इधर से रोटेशन, ये सही नहीं है, ये सही है, ये चाहिए हमें, क्लिक कीजिए। अब जाके मैं मेट लेता हूँ और इसको सेलेक्ट करूँगा एंड then इसको सेलेक्ट करूँगा, देन ओके करूँगा। अब यहाँ से आपको इसको बाहर निकालना है, दरअसल ये पहले बिठाना था, बाद में ये बिठाना था, तो ठीक है कोई बात नहीं। अभी हमको इसके साथ टच कर देना है एंड देन ओके कर देना है। अभी देखिए इसको सेलेक्ट करो और इसको सेलेक्ट करो, पैरेलल कर दो and that is enough for us. ठीक है, ये देख लीजिए बिल्कुल भी परफेक्ट आ रहा है हमारा। अब यहाँ जो है वो टूल लगेगा, ठीक है, यहाँ पर एक टूल लगेगा। अभी फिलहाल तो हमें वहाँ पर एक वॉशर डालना है, ये बड़ा वाला अठारह नंबर वाला वॉशर यहाँ पर बैठेगा। तो आप इस फेस को सेलेक्ट कर लो, मेट ले लो, फिर इसको सेलेक्ट कर दो, ओके, एंड देन सेलेक्ट करो एंड इसको सेलेक्ट करो एंड देन ओके. यहाँ पर टूल फिक्सिंग स्क्रू आएगा, क्लोज करता हूं। ये हमारा उन्नीस नंबर का पार्ट है। यस, सबसे पहले तो आप एक्सिस टू एक्सिस टच कर दो, यहां से इसको सेलेक्ट कर लो और इसको सेलेक्ट कर दो, ओके, दोनों कॉन्सेंट्रिक हो चुका है। बट अभी मैं इसमें स्क्रू मेट लेने वाला हूं। यहां से मैकेनिकल मेट, ये लेता हूं screw mate and this is the screw. Okay, now this was the another screw, pitch दो का ले लेता हूं and then okay to it. Okay, तो ये अगर आप घुमाते हो लगता है ये बाहर आ रहा है, मैं उल्टा घुमा के देखता हूं इधर से, तो ये आ रहा, अच्छा ये बाहर आ रहा है। मैं क्लॉकवाइज घुमाता हूं अंदर की तरफ, ये देख लो अंदर की तरफ जा रहा है। अभी इधर नहीं निकल रहा है ना, तो आपको निकलेगा, चिंता मत कीजिए। देखिएगा थोड़ा दूर, थोड़ी देर के बाद ये निकलेगा। मैं इसको ज़रा सा टाइट कर देता हूँ इस तरह से, धीरे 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 अंदर जा रहा है। इसीलिए स्क्रू मेट दिया गया है, आप देख सकते हैं। और यहाँ पर होगा टूल है ना, तो इससे टाइट हो जाता है वो। अब और मैं ज़रा घुमाता हूँ इस तरीके से, और भी अंदर लेके जाऊंगा मैं, तो और भी अच्छे से ये हमारा टाइट हो जाएगा। तो ये देखने के लिए दरअसल ये आप भी कर सकते हो, मुझे ही करना ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है, बट एक बार तो मुझे दिखाना ही पड़ेगा ना।
देखिए कितना निकला, ये देखो इतना निकल गया ना, पहले नहीं निकलता था, अभी निकल गया। तो और घुमाइएगा तो और अंदर जाएगा। ये और ले लीजिए अं-, अंदर की तरफ, अभी देखो उधर दिखाई देने लगा है। तो मैं जितना ज़्यादा घुमाऊंगा उतना ही अंदर जाता जाएगा, ठीक है। आप देख सकते हैं, या you can see, ये देखो कितना निकल गया इधर। तो यही हमारा टूल फिक्सिंग स्क्रू है। अब एक काम और कर देना है, यहाँ पर हमें तेरह नंबर वाला वॉशर लेना है। क्लिक करेंगे और इसको सेलेक्ट करता हूँ, मेट में गया। आप चाहो तो यहाँ पर इसके साथ कॉन्सेंट्रिक कर सकते हो। Okay, then select this face and this face, you can flip the direction and then okay, okay, here we came and say okay to it. Now the last part, यहां से आपको ये क्लैंपिंग स्क्रू लेना है, क्लिक करूंगा और ये जो है इसके साथ स्क्रू टाइट करना है, ठीक है। तो सबसे पहला काम मैं एक्सिस से इसके एक्सिस को मैच कर देता हूं। You can flip the direction and then okay to it. मैं जरा बाहर ले लेता हूं एंड then okay. अब आप यहां पे क्या कर सकते हैं, एक्सिस टू एक्सिस मैच करना है ना आपको, ठीक है। मैं जरा नजदीक ले लेता हूं यहां तक और बाद में हम करेंगे यहां मैकेनिकल मेट और वन सेकेंड, यहां से मेट, मैकेनिकल मेट, ये लेता हूं मैं screw mate and this is the screw, और ये ले लिया मैंने अनदर स्क्रू, सही जगह पर आना चाहिए, ठीक है। इसको मैं दो का पिच ले लिया and then okay to it and okay to it. अभी आप इसको घुमाते जाइए और ये ऑटोमेटिक अंदर की तरफ जाएगा। अब देख लो धीरे धीरे अंदर की तरफ जा रहा है ना। तो ये हमारा स्क्रू मेट का लॉजिक है, देख सकते हो। और अंदर लेके जाना है तो जाइए लेके, धीरे धीरे ये अंदर जा रहा है, घुमाते रहिए घुमाते रहिए, अंदर चला जाएगा। और बिल्कुल भी उसके साथ, यानी इसमें जो होल है हमारा 16 का, ये देख लो यहाँ पर जाके बैठना चाहिए। तो let's rotate it carefully, okay. ये देख लो धीरे धीरे उसके नज़दीक जा रहा है। तो इस तरह से हमें ये देखो अंदर की तरफ उसके घुस गया ये हमारा। And here you can see इधर से हमारे थ्रेड्स फिनिश होने को आए, उधर जाके वो फिट हो गया। ओके, घुमाते जाइए घुमाते जाइए, ऑटोमेटिक बैठ जाएगा। हालांकि एक झटके में आप घुसा सकते हैं। यहां से आप अगर चाहो तो इसको सेलेक्ट कर लो और डायरेक्ट इसको सेलेक्ट कर दिया तो भी हमारा काम बन जाएगा। नाउ सी, इसमें जो जो पार्ट्स लगे सही जगह पर हमने असेंबल कर दिया है। अच्छा, एक और चीज है, यहाँ एडजस्टेबल स्ट्रिप जो है हमने नहीं लगाया है अभी तक, तो हमें एडजस्टेबल स्ट्रिप के बारे में भी सोचना चाहिए। आइसोमेट्रिक में जाता हूं, ये लिया adjustable strip and here we have the adjustable strip, और यहाँ से हमें इसको रोटेट कर लेना है और कुछ इस तरह से देखते हैं ये कैसे बैठता है नहीं बैठता है। सो, मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ और आप इसको क्या कीजिए, इस फेस से और इस फेस के साथ टच कर दीजिए, यानी कोइंसिडेंट कर दीजिए। Okay done. फिर बाद में ये फेस लेना है और ये फेस लेना है। ओके, फिर आप इस फेस को ले सकते हो और नीचे वाले फेस के साथ टच कर दो। ये हमारा फेल हो गया है, तो ज़रा हम लोगों को फिर से डिज़ाइन करना होगा। इसका जो लोकेशन है वो सही नहीं है, मुझे ये फिर से बनाना पड़ेगा। I am going to delete this part. और अगर फिर से बनाना पड़े तो आप क्या करोगे, तो सबसे पहले तो मैं यहाँ से एक्सिस को ऑफ कर देता हूँ सारा, और अभी हम एडजस्टेबल स्ट्रिप को फिर से बनाने जा रहे हैं। तो चलिए मैं यहाँ पर लेता हूँ एक न्यू पार्ट और यहाँ पे क्लिक कर दिया और ये हमारा वो पार्ट है। अभी यहाँ पे क्लिक कीजिए और ये रहेगा एडिट। अभी एडिट में जाने के बाद ये देख लो हमारे सामने बहुत सारे एजेस दिख रहे हैं और सब फेंट हो गया। तो आपको इस फेस को सेलेक्ट करना है, स्केच में जाना है, स्पेस एंड नॉर्मल। अब देखिए उल्टा सीधा जो भी है आप इसके बराबर में हमें बनाना है। अब यहाँ से आपको पूरा मेजरमेंट मिल जाएगा, तो हम लोगों को खुद से डालने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ने वाली है। Here you can see ये हमारा सही जगह पर प्रॉपरली आ चुका है और बाद में हम होल भी ले लेंगे, ठीक है। और फीचर में जाता हूँ, एक्सट्रूड में जाता हूँ एंड 235 के आसपास था इसका total length. Now we are going to flip the direction. Yes, 235 जैसा आप चाहें ले सकते हैं, देन ओके कर दीजिए। और फिर इसमें हम क्या करेंगे, होल लेंगे, ठीक है। सो चिंता नहीं करनी है। अब डायरेक्ट मैं क्या कर लेता हूँ, इस फेस को सेलेक्ट कर लूँगा, स्केच में जाऊँगा, स्पेस एंड नॉर्मल, एंड जैसा कि आप देख पा रहे हैं इसी लोकेशन में हम क्या करेंगे, या तो फिर इधर से ले लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मैं सर्कल ले लेता हूँ, सिंपल सर्कल लूँगा, होल वोल नहीं ले रहा मैं, सिंपल सर्कल ले लेता हूँ। और इसका डायमीटर था सिक्स, उसी तरीके से मैं सिक्स का ही ले लेता हूँ और थ्रू होल कर देता हूँ, ठीक है। फिर आपको यहाँ से यहाँ तक का तेरह लेना है और फिर यहाँ से यहाँ तक का नाइन लेना है, बस ऐसा ही ले लेता हूँ मैं। और अगर चाहिए तो यहाँ पर छः के जगह पर पाँच कर देता हूँ। पाँच क्यों? क्योंकि एक एम एम का मैं थ्रेड लेने वाला हूँ यहाँ पर, तो ठीक है, कोई बात नहीं, मैंने ऐसा कुछ कर दिया है। और मैं इसको फीचर में लेके जाता हूँ, extruded cut up to next कर देता हूँ, अप टू नेक्स्ट। जैसा कि आप देख पा रही हैं हमारा अप टू नेक्स्ट आ चुका है और ये हमारा होल हो गया, देख, देख लीजिए आप, यहाँ से अपडेट कर देता हूँ। एंड now what, अब आप इस कट को सेलेक्ट कीजिए और यहाँ से आपको लीनियर पैटर्न लेना है, फिर आप इसको सेलेक्ट कर लीजिए एंड द डिस्टेंस इज फिफ्टी, पाँच होल यहाँ पर दिया हुआ है और यहाँ से ओके कर देता हूँ। ओके ठीक है, आप इसी तरीके से वो भी ले सकते हो, या तो फिर आप इसमें थ्रेडिंग भी डाल सकते थे, है ना, अगर आपको चाहिए तो थ्रेडिंग ले लो। और यहाँ पर एम सिक्स इंटू वन का ले लेना है, M six into one point zero का, M six into one point zero किधर है भाई, फोर फाइव सिक्सटी, यहाँ पे देखिए ज़रा सा, यस मिल गया है एम सिक्स। आप इधर से भी ले सकते हैं सही तरीके से। और एंड दैट्स इट, ओके, ज़्यादा इसमें कुछ नहीं है, ठीक है। और यहाँ पर क्या करना है बाकी का, और कुछ भी नहीं है, यहाँ तो दिख नहीं रहा, मिरर प्रोफाइल वगैरह कुछ भी प्रीव्यू नहीं दिख रहा है। ओके करके देखता हूँ, नॉट कंप्लीट बोल रहा है यहाँ पे, ठीक है। ये थोड़ा सा टेपर आ गया होगा इस वजह से नहीं आ रहा है, तो फिलहाल हम रहने देते हैं, किसी तरह का कोई दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। फिलहाल मैं इसको रहने दे रहा हूँ और एज इट इज़ मैं रहने दे रहा हूँ। और यहाँ से आपको जो मटेरियल चाहिए वहाँ से आप ले सकते हो, कॉपर ब्रास जो भी लेना है आप ले लीजिए। ओके क्लोज कर देता हूँ। तो यहाँ पर ऑटोमेटिकली जो है ये फिट हो चुका है, आप देख सकते हो। इसमें थ्रेडिंग का काम हम अलग से कर सकते हैं अगर वहाँ पर दिक्कत आ रही है तो। अब चलते हैं ज़रा सा, आ, मैं यहाँ पर स्क्रू डालता हूँ, छोटा वाला स्क्रू, ये वाला स्क्रू है हमारा, ग्रब स्क्रू। डबल क्लिक कीजिए। मैं इसमें कोई स्क्रू मेटिंग वगैरह नहीं कर रहा, ठीक है, बस सिंपल सा है, मैं सिंपल सा ही ले रहा हूँ। एंड then अगर आप चाहो तो यहाँ से इसको ऑन कर दो, मेटिंग लेता हूँ, एक्सिस टू एक्सिस टच कर दिया, ओके। फिर इस फेस को इसके साथ टच कर दिया और मैंने यहाँ पर क्या किया है, बिल्कुल भी स्क्रू मेटिंग नहीं लिया है। अगर आप चाहो तो ले सकते हो, कैंसिल कर देता हूँ। चलो स्क्रू मेटिंग लेते हैं, ज़रा नज़दीक लेता हूँ इसको पहले यहाँ से। ये तो बहुत लंबा हो रहा है, अच्छा ठीक है कोई बात नहीं। यहाँ से मैंने लिया, ये रहेगा मैकेनिकल मेट, ये रहेगा स्क्रू मेट, और मैंने इस एक्सिस को सेलेक्ट किया, फिर इस एक्सिस को सेलेक्ट किया। पिच जो है वन का रहेगा, डोंट रिवर्स इट. यहाँ से ओके कर देता हूँ, ओके कर दिया। अब देखो घुमाते चले जाओ, ये ऑटोमेटिक जो है वो अंदर की तरफ, अच्छा ये रिवर्स में लेना पड़ेगा, ये तो बाहर निकल रहा है। <laughs> तो हम लोगों को क्या करना होगा, इस पे जाइए, एडिट फीचर में जाइए और यहाँ रिवर्स पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है, ओके। नाउ ये भी देखो अंदर की तरफ जाने लगा है, ठीक है। तो इस तरीके से घुमाते चले जाइए, ये अंदर अपने आप जाता जाएगा। ये देख लो आराम से, जितना भी लेके जाना है जाओ, यहाँ पर छोड़ दो, ठीक है। Okay, now I am going to mirror this screw. मैं इसको जरा सा कर देता हूँ। This is our grub screw and ये रहेगा लीनियर कंपोनेंट पैटर्न। डायरेक्शन ले लेता हूँ और यहाँ से आपको पाँच लेना है। You can flip the direction और ये हमारा हो चुका, ठीक है। आप देख सकते हैं ये मैंने कंप्लीट कर दिया और बाद में इसको ऑफ कर दीजिए, स्पेस दबाइए, आइसोमेट्रिक कीजिए और इस तरह से देख लो हमारा ये टोटल का टोटल आ चुका है। एक्सप्लोजन मैं बाद में बताऊंगा इसका, ठीक है, सो चिंता नहीं करना है। हियर वी कैन सी, ये देख लो कितना कमाल का दिख रहा है हमारा, ठीक है। तो इसका काम भी देख लिया हमने, यहाँ पर टूल आएगा, ठीक है, उसके बाद इस फिक्सिंग स्क्रू से उसको टाइट करेंगे और इसको काम पे लगा सकते हैं। तो इस तरह से हमारा tool head of shaping machine पूरी तरह से कंप्लीट होता है, ठीक है। ओके, इसको हम कंट्रोल एस प्रेस करेंगे और सेव ऑल कर देता हूँ। Final assembly of final assembly of tool head of Shaping machine. Okay, save it, save without in context, ठीक है, कोई बात नहीं, और इसको मैं ओके कर दिया। तो इस तरह से ये हमारा assembly हो गया कंप्लीट। आई होप ये सारा पूरा assembly प्रोसेस समझ में आया होगा आपको। मिलते हैं फिर नेक्स्ट ट्यूटोरियल में नेक्स्ट assembly के साथ। Thank you for this session. Thanks for joining DigitalCADD Solutions. Bye bye, good day, take care.